हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत मज़े में होंगे। आप लोगों का स्वागत है आपके YouTube channel Riya Rajawat YouTube channel पर। और आज मैंने कोई व्लॉग नहीं बनाया है। आज मैंने आप लोगों का धन्यवाद बोलने के लिए ये वीडियो बनाया है, क्योंकि आज मैं यहाँ तक जो पहुँची हूँ वो आप लोगों के सपोर्ट और प्यार की वजह से पहुँची हूँ। और सच में आप लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, बहुत प्यार दिया। ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहना और अपना प्यार हमेशा मेरे साथ बना के रखना, क्योंकि मुझे नहीं लगता था कि मैं यूट्यूब पे आने के बाद यहाँ तक भी पहुँच पाऊँगी, क्योंकि कोई भी काम आसान नहीं होता है और फिर मुझे तो इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा नॉलेज भी नहीं थी। पर धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप मैं सीढ़ियाँ चढ़ती गई तो मुझे फिर थोड़ा सा लगने लगा मुझे आगे चलना चाहिए, आगे चलना चाहिए। तो आज मैं आप लोगों के सपोर्ट की वजह से यहाँ तक आ चुकी हूँ। तो आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद, बहुत धन्यवाद। मैं आप लोगों का शुक्रिया कैसे अदा करूँ। और एक गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए कि मेरा गूगल का एडसेंस जो पिन होता है, मैंने अप्लाई किया था, वो आ चुका है। और सच में मैं झाड़ू पोछा कर रही थी जब डाकिया ये देने के लिए आए थे, तो मैं सच में उछल गई थी। तो मतलब अंदर से बहुत ज़्यादा खुशी हो रही थी कि मैंने कोई काम किया है, तो मैं उसमें स्टेप बाय स्टेप थोड़ा थोड़ा करके आगे हो रही हूँ। तो आप लोगों को पता है कि जब हम कोई काम खुद से स्टार्ट करते हैं और उसमें हमें थोड़ा सा आ, हम बढ़ते जाते हैं तो हमें अंदर से कितनी खुशी होती है। तो आज सच में मुझे बहुत खुशी हुई, बहुत ज़्यादा, क्योंकि जब मेरा पिन आया ना तो सच में मैं इतना उछलने लग गई थी। हालांकि ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे बहुत खुशी हो रही थी। बहुत बड़ी बात तो जब होगी कि मैं आप लोगों का और प्यार पा पाऊँ, मैं आप लोगों के जो आप लोग मुझसे आ, सोचते हैं कि मैं आप लोगों की उम्मीदों पर खरी उतरूं, तो मैं सोचती हूँ तब मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी कि तो मैं आप लोगों की उम्मीदों पे खरी उतरूं। और मैं कोशिश करूँगी कि मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग बनाऊँ और <laughs> जिस तरीके से आप लोग मुझे अभी तक प्यार देते रहे हैं, आगे भी देते रहें। और सच में मैं आज बहुत खुश हूँ। और थोड़ी सी एक प्रॉब्लम भी है, आ, मेरा गूगल एडसेंस पिन तो आ गया है, बट मेरा बैंक में अकाउंट नहीं है। और मैं बहुत दिन से सोच रही थी कि मैं बैंक में अकाउंट खुलवाऊँ, बैंक में अकाउंट खुलवाऊँ, बट मुझे इतना टाइम ही नहीं मिल रहा था, क्योंकि अभी इस टाइम स्टिचिंग भी आने लग गई थी और बच्चों के पेपर स्टार्ट हो गए थे, तो उसी में मैं ज़्यादा बिजी हो गई थी। तो अब मुझे अकाउंट भी खुलवाना पड़ेगा और अब मैं देखती हूँ एक दो दिन में अकाउंट खुलवाने के लिए भी जाऊँगी। तो बस <laughs> आप लोग मुझसे ऐसे ही अपना सपोर्ट बना के रखना और प्लीज़ मेरा साथ मत छोड़ना। और मुझे आप लोगों के साथ की और सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है।
और अगर मैं कोई मिस्टेक करती हूँ तो प्लीज़ आप लोग मुझे बताया करिए, क्योंकि गलतियाँ हमारी वही लोग निकालते हैं जो हमारे अपने होते हैं। अगर हम कोई गलत काम कर रहे हैं, जो हमें प्यार नहीं करते वो हमें गलत करने देंगे, लेकिन जो लोग हमें प्यार करते हैं, जो लोग हमसे चाहते हैं कि हम और आगे तक जाएं, वो हमारी गलतियाँ भी बताते हैं। तो सच में मैं आ, मेरी यूट्यूब फैमिली बहुत जल्दी और बड़ी हो तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और मेरी सारी यूट्यूब फैमिली को बहुत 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 thank you, बहुत thank you. और आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतना रेडी क्यों हुई हूँ, तो मैं रेडी किसी काम से, आप लोगों को पता है घर में तो मैं ऐसी झल्ली सी रहती हूँ। मैं कहीं गई थी तो उसी वजह से रेडी हुई थी। और आप लोगों को मेरा मुंह थोड़ा अजीब सा लग रहा होगा, पता नहीं क्यों मेरे को छींकें बहुत आ रही हैं। हमारी गली में काम हो रहा है तो उस वजह से ना मेरे को छींकें छींकें आती रहती हैं हर वक्त। आ, कोरोना नहीं है मेरे को, आ, लेकिन मुझे थोड़ा सा डस्टिंग से ना एलर्जी है, मतलब मेरे को ना छींकें आती रहती हैं, बहुत परेशान हो जाती हूँ, छींक छींक के आंखों में से आंसू भी आ जाते हैं मेरे। तो प्लीज़ आप लोग मैं अपना सपोर्ट मेरे साथ ऐसे ही बना के रखना। और बहुत सारे लोग मुझे बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं, कभी मैं सच में थोड़ा सा दुखी भी होती हूँ ना तो आप लोगों के कमेंट पढ़ के ना बहुत खुश हो जाती हूँ, बहुत ज़्यादा। और प्लीज़ आप लोग मुझे बताया करें कि मैं किस किस चीज़ पे वीडियो बनाया करूँ, क्योंकि आ, मैं सारे दिन स्टिचिंग में लगी रहती हूँ, तो मुझे जो थोड़ा थोड़ा टाइम मिलता है मैं छोटी छोटी क्लिप्स को बना के रात को पता है डेढ़ दो बजे एडिटिंग करती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि सच में मैं मेहनत कर रही हूँ। हाँ, मेरी मेहनत रंग लाएगी तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि मैंने अपने इतने बिजी शेड्यूल में से अपने यूट्यूब के लिए थोड़ा सा टाइम निकाला है। तो प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है और लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और जो लोग मेरे चैनल पर नए जुड़ रहे हैं वो लोग सब्सक्राइब ज़रूर करना। और मैं समझ सकती हूँ कि अभी मैं नई हूँ तो मैं इतनी अच्छी वीडियोस नहीं बना पाती हूँ, और मैं कोशिश करती हूँ कि आप लोगों के लिए नई नई तरीके की वीडियो बनाऊँ, कुछ नया नया करने की कोशिश करती रहती हूँ। और अभी मुझे थोड़ा सा टाइम नहीं मिलता है, जब जैसे ही मेरे को टाइम मिलेगा आप लोगों की जो रिक्वेस्टेड वीडियो थी वो भी मैं बनाऊंगी। जैसे मुझे ध्यान आ जाता है तो मैं रिक्वेस्टेड वीडियो बनाती भी हूँ। और प्लीज़ अपना सपोर्ट मेरे साथ ऐसे ही बना के रखना। और मुझे इस चीज़ की बहुत खुशी है कि आप लोगों को मेरी रियलिटी पसंद आई है, आप लोगों को मेरा ससुराल में रहना पसंद है। हाँ यार, सही बात है कि अगर हमारे साथ अगर कोई हादसा हो जाता है तो जो हमारे सास ससुर हैं उनके साथ भी तो वो हादसा होता है। और जितना दुख हमें होता है उतना ही दुख उन्हें भी होता है, ऐसा नहीं है कि उन्हें दुख कम होता है। तो हमें हर किसी की प्रॉब्लम को समझना चाहिए। हाँ देखो, रिश्तों में थोड़ी बहुत मन मुटाव और थोड़ी बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग होती रहती हैं, लेकिन कहते हैं अगर गाड़ी का एक पहिया स्लो और एक पहिया तेज़ हो तो गाड़ी आराम से चलती है। तो कोई बात नहीं, कभी थोड़ा सा मनमुटाव होता है, हर किसी के घर में होता है तो कभी किसी को स्लो हो जाना चाहिए, कभी किसी को तेज़ हो जाना चाहिए। तो इस तरीके से आपकी जो ज़िंदगी की गाड़ी है वो चली, चलती चली जाएगी। और मुझे सच में बहुत पसंद आता है कि आप लोग मेरी वीडियोस को पसंद करते हैं। और मुझे नहीं लगता था, मेरे को पहले समझ में ही नहीं आता था कि मैं किस तरीके से वीडियो बनाऊँ, किस, किसके ऊपर वीडियो बनाऊँ। और अब धीरे धीरे मुझे आ, मतलब कहते हैं ना कि जब धीरे धीरे हम कोई काम करने लगते हैं तो आ, फिर हमें उसकी नॉलेज हो जाती है, फिर हमारा इंटरेस्ट भी आ जाता है। तो धीरे धीरे और हाँ प्लीज़ आप लोग आ, मेरी मायके की फैमिली को तो देख रहे हैं, मेरी मायके की फैमिली में पता है कि मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाती हूँ और आ, मेरी मायके की फैमिली को मैंने बता रखा है, अभी मैंने ससुराल की फैमिली को नहीं बताया है। तो मेरी बहुत से सब्सक्राइबर थे, उन्होंने बोला था कि दीदी आप बता दीजिए, क्योंकि अगर कल को उन्हें बाहर से पता चलता है या फिर मान लो कल को आपकी सैलरी आती तो वो सोचेंगे कि इतनी सारी, इतने सारे पैसे कहाँ से आ रहे हैं। तो thank you, आपने ये सजेशन बिल्कुल अच्छा दिया है, सही कह रहे हैं। एक तरीके से जो आपने बात बोली है बहुत सही बोली है। तो मैं बस थोड़ा सा टाइम और मेरी जो फैमिली है वो थोड़ी सी बड़ी और हो जाए तो मैं जल्दी ही उन्हें बताऊंगी। अभी तो सैलरी नहीं आएगी, मुझे इतना पता है कि इतनी जल्दी तो मेरी सैलरी नहीं आने वाली है। तो मैं जल्दी ही अच्छा सा टाइम देख के अपनी सासू माँ को ज़रूर बताऊंगी कि मैंने यूट्यूब पे अपना चैनल बनाया है। हालांकि वो गुस्सा तो नहीं होनी चाहिए और ना ही होंगी, क्योंकि मैं कोई गलत काम तो कर नहीं रही। अपनी स्टिचिंग की वीडियो, अपना अपना डेली व्लॉग्स जो मैं करती हूँ, तो वही सब चीज़ें मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। कोई गलत काम तो कर नहीं रही हूँ। शायद वो समझेंगी, आ, मैं कह तो नहीं सकती लेकिन शायद वो समझ जाएंगी। और प्लीज़ आप लोग मेरे साथ, मेरे लिए अपना सपोर्ट ऐसे ही बना के रखना। और प्लीज़ मुझे आप लोग ज़रूर बताया करिए कि किस किस चीज़ पे वीडियो बनाया करूँ। उस दिन मैंने मेकअप की वीडियो बच्चों के साथ बनाई थी, पर आप लोगों को अच्छी नहीं लगी है। तो मैं कोशिश तो करती हूँ अच्छे से अच्छा करने की। और डेली व्लॉग्स तो मैं आप लोगों को, मेरा बहुत बिजी शेड्यूल रहता है, वो सब चीज़ें तो मैं आप लोगों को दिखाती भी नहीं हूँ। बस ये तो छोटी छोटी सी क्लिप्स बनाती हूँ और आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो बाकी अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करना। और जो लोग मेरे चैनल पर नए जुड़ रहे हो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.